तो हलो फ्रेंड्स वल्कम बैक तो मैं चैनल तो फ्रेंड जैसा कि मैंने आपको कहा था कि बैसिक सिविल इंजिनिरिंग का जिरने भी कोश्चन को हम लोग ने डिसक्स किया था अपने वीडियो का लेक्चर में यूनिट वाइज मैं सारे कोश्चन का एंसर आपको जादा उठा सकें और इसको लाश्च तक जरूर देखें और बिना किसी इंसार के हम लोग वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले टॉपिक है बिल्डिंग मेटरियल यूज इन कंस्ट्रक्शन यानि विल्डिंग मेटरियल में क्या क्या हम लोग यूज करते हैं तो कह रह असे थिक एपिरेंस दियर रवेरियस टाइप बिल्डिंग मेटरियल से डिपेंडस अपवन एपिरेंस इंस देयर ताइप प्रपर्टी इस यूज आन मेनुफेक्ट्रिंग सबसे नमबर वन है आपका बिल्डिंग स्टोन अगरिगेट्स सेकेंड है आपका ब्रिक्स प्लास्टिक पीबीसी मेटेरियल और प्रोडक्ट एट नमर आपका है आइरन स्टील अलोय और नाइन्थ है आपका इंसुलेटिंग मेटेरियल तेंथ है आपका रूफ कंवरिंग मेटेरियल तो यह कंप्लीट होता है इसके हम बात करें क्लासिफिकेशन के तो स्टोन से एंड इस क्लासिफिकेशन स्टोन अर डिवाइड फोर्म रॉक्स अर्थ क्रस्ट अनिट ड़स नॉट हैब एनी डिफिनिट शेप एंड स्ट्रक्ट्चर इन एक्च्वल देयर अर्दा फार्गमेंटेड पार्ट ओफ द रॉक और फ्रेंड पॉइंट इसी में है स्टोन में भी क्लासिफाइट फोर टा Philadelphia में स्टोन स्टोन को दिवाइड किया गया है फिजिकल क्लासिफिकेशन डियोलोग फ्लाजिकल क्ल्सिफिकेशन में रएमग् पार्धैट क्लासिफिकेशन और प्रेकर व्लासिफिकेशन तो connections met A क्रेब करें है स्डुटिवाइट स्टो नीजी स्टों और डF अर्वरीफ दिऊश्ब फ्रों दर सेडिमेंटरी रॉक ठीच स्टों आर फांद इन लेर्जी वन एभावाव दमाटर क्व वन अर्टर तू दे ऊन्द ली में चैकलमार्व स्टॉन एंड्स पहर पेखिवल है श इक्जाम फ़र इस टॉन उसमें आपका सेटेट है आपका इसी में जियोलोजीटल क्लासिफिकेशन के बार में आप देख सकते हैं और इसमें आपका देख सकते हैं कितने परकार के आते हैं वह आपका इग्नियस रॉक आता है कि सेंटिफिक इंजिनरी क्लासिफिकेशन जिसमें आप देख सकते हैं डिपेंड्स अपॉन दो केमिकल कंबंशन जितने भी चीजे इसमें प्रोवाइड करा जा रहे हैं बस आप इसका स्क्रीन सोट लेते जाए और अपने कोपी में सही तरीके से का सारे क्वक कर्सक्री नोडन की तो आप से देख सकते हैं कि इसे आपकाundred-टेस्ट रॉन-भिक्स क्या है तो घॉन-कूसे चीजें है चली जो है तीन बैसिक टेस्ट है वह अप्लाइब सुट्म हेम वह आप लिक्त इस इसमें सारी चीज़ों के बारे में थोड़ा बहुत डिस्क्राइब किया गया तो आप लेते जाएगा मैं नहीं चाहता कि वीडियो ज्यादा लंबा हो तो बस मैं इसका इसका क्रॉल डाउन करना हूं आप लोग स्कीन सवर्ड लेते जाएगा और वीडियो पसंद्द है वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा चैनल पर वैजनगों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगला डॉबिक आपका है बेरिएस टेस्ट और ब्रिक्स ब्रिक्स के कौन-कौन से टेस्ट है जो कि लेबरेटरी में यूज किये जाते हैं किस तरह से ब्रिक्स बनाया जाते ह क्योंकि हर बार examination में कुश्चन आता है तो आप लोग टेंसर फ्री रहे कुश्चन तो आना ही है और आप लोग इसको तयार कर लिजेगा जितना जल्दी हो सके क्योंकि टाइम बहुत कम है फिप्ट नमबर आपका वेरियस लेवरेटी टेस्ट फॉर दसीमेंट सीमेंट के लि और इसी से रिगार्डिंग मैं Computer Science का भी लेक्चर लेके आऊंगा जल्दी और इसके यूनिट सेकेंड का भी लेक्चर में प्रोवाइट करूंगा सिबिल इंजियरिंग का आप टोटल फाइप यूनिट का हम लोग कवर करेंगे पांच दिनों में हम लोग का टार्गेट ल आपका नोमियल कंक्रीट या फिर जिसे हम कहते हैं प्रोपो टेस्निंग सौफ कंक्रीट जिसमें आप देख सकते हैं ये इसका स्टेट्मेंट है और नमर आपका काफी इंपॉर्टन टॉबी के जो है आपका कर करनिंग क्या होता है तो कर दिए परोसेस ऑप कीपिंग दग मॉइस्ट एंड वार्म इनफ तो यह आप देख सकते हैं इसमें इसमें पॉइंट यहाग है कि मॉस्टली कमनली इंपलोईड में अप लोगों ने सुना होगा बहुत अच्छी तरीके से तो आर से सी के बारे में डिस्क्राइब किया गया है आप इसको देख सकते हैं सारी चीज़े यहां पर दी हुई है और सेजी क्या है आपका किस तरह से इसका यूज़ है और टेंड नमर आपका टॉप तरिक है Energy Efficiency in Building Building and Energy efficiency किस तरह से हैं क्या है और इसे और भी क्या हम कह सकते हैं यह तो पहलते डिफिनिशन होगा इनरजी Efficiency का और यहां पर और निखा हुए है जो कि आपका सकेंड निपनेशन हो सकता है तो आप अउप हुआप से हैं सूटेबर लगे जो आपसको याद कर से यहीं तक आपका दोर के बारे में डिस्क्राइब किया गया है और टाइप आपके दोपर करके वोते हैं यहीं पर वीडियो खत्म होता है आई होप आपकी पसंदा वीडियो पसंदा वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर बैचनल को सब्क्राइब कीजिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो अंतर बगले थाइंक यू